राजा और बाज एक राजा को उपहार में किसी ने बाज के दो बच्चे भेट किये वे बड़ी ही अच्छी नसले के थे और राजा ने कभी इससे पहले इतने सांदार बाज नहीं देखे थे राजा ने उनकी देखभाल के लिए एक अनुभवी वेक्ति को नियुक्त कर दिया जब कुछ महिने बीट गए तो राजा ने बाजो को देखने का मन बनाया और उस इस्तान पर पहुच गए जहां उन्हें पाला जारा था राजा ने देखा कि दोनों बाज काफी बड़े हो चुके थे और अब पहले से भी सांदार लग रहे थे राजा ने बाजो की देखभाल कर रहे वेक्ति से कहा मैं उनकी उरान देखना चाहता हूँ तुम इन्हें उरने का संकेत करो वेक्ति ने ऐसा ही किया संकेत मिलते ही दोनों बाज उरान भरने लगे पर जहां एक बाज आसमान की उचाईयों को छू रहा था वहीं दूसरा कुछ उपर जाकर वापस उसी डाल पर आकर बेट गया जिससे वो उड़ा था ये देख राजा को कुछ अजीब लगा क्या बाथ है जहां एक बाज इतनी अच्छी उड़ान भर रहा है वहीं ये दूसरा बाज उड़ना ही नहीं चाह रहा राजा ने सवाल किया जी महराज इस बाज के साथ सुरू से यही समस्या है वो इस डाल को छोड़ता ही नहीं राजा को दोनों ही बाज प्रिय थे और वो दूसरे बाज को भी उसी तरह उड़ना देखना चाहते थे अगले दिन पूरे राजय में एलान करा दिया कि जो वेक्ती इस बाज को उचा उड़ाने में काम्याब होका उसे धेरो इनाम दिया जाएगा फिर क्या था एक से एक विद्वान आये और बाज को उड़ाने का प्रियास करने लगे पर हबतों बीत जाने के बाद भी बाज का वही हाल था वो थोड़ा सा उड़ता और वापस डाल पर आकर बैठ जाता फिर एक दिन कुछ अनोखा हुआ राजा ने देखा कि उसके दोनों बाज आस्मान में उड़ रहे हैं उन्हें अपनी आखों पर यकीन नहीं हुआ और उन्होंने तुरंत उस वेक्ती का पता लगाने को कहा जिसने ये कारनामा कर दिखाया था वो वेक्ती एक किसान था अगले दिन वह दर्बार में उपस्तित हुआ उसे इनाम में स्वण मुद्र काए भेट करने के पाद राजा ने कहा मैं तुम से बहुत प्रसन हूँ बस तुम इतना बताओ कि जो काम बड़े बड़े विद्वान नहीं कर पाए वो तुमने कैसे कर दिखाया मालिक मैं तो एक साधारण सा किसान हूँ मैं ज्यान की जादा बाते नहीं जानता मैंने तो बस वो डाल काट दी जिस पर बैठने का बाज आदी हो जुका था और जब वो डाल ही नहीं रही तो वो भी अपने साथी के साथ उपर उणने लगा दोस्तों हम सभी उचा उणने के लिए ही बने हैं लेकिन कई बार हम जो कर रहे होते हैं उसके इतने आदी हो जाते हैं कि अपनी उची उडान भरने की कुछ बढ़ा करने की काबिलियत को भूल जाते हैं यदि आप भी सालों से किसी ऐसे ही काम में लगे हैं जो आपके सही पोटेंटियल के मुटाबिक नहीं हैं तो एक बार जरूर सोचिए कि कहीं आपको भी उस डाल को काटने की जरूरत तो नहीं जिस पर आप बेठे हैं दोस्तो यह छोटी सी कहानी के मात्यम से हमने जो आपको सीख दी वो आपको कैसी लगी और यह कहानी हमें आपको कितनी अच्छी लगी हमें कॉमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जर करें